मैंने आपको इससे पहले काफ़ी सारी anda curry की रेसिपी तो दिखाई है, पर दोस्तों आपने YouTube पर या कहीं पर भी एग मखनी की ऐसी रेसिपी नहीं देखी होगी। इसमें मैंने ग्रेवी तो एकदम मखनी रखी है, लेकिन अंडों के अंदर तक फ्लेवर दिया है। इसकी ग्रेवी एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल है और अंडे की एकदम स्पेशल रेसिपी है और इसको बनाना तो एक बार बिल्कुल बनता है। हेलो दोस्तों, मैं हूं भरत और आपका स्वागत है bharatzkitchen Hindi में। तो फिर देर किस बात की, चलो फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले शुरू करते हैं अंडे उबालने से। तो आपको तो पता ही है कि मेरे उबालने का तरीका ऐसा है कि मैं एक बड़े से पॉट में पहले पानी डालता हूँ। जब वो पानी बॉइलिंग हो जाए, एकदम बॉइलिंग वाटर होना चाहिए, उसमें ही आप एक करछी की हेल्प से धीरे धीरे करके अंडों को ड्रॉप करना। अगर आप बॉइलिंग वाटर में डायरेक्टली अंडों को डाल दोगे तो उनके टूटने के चांसेस हो जाते हैं। तो आप ऐसे करछी से ड्रॉप करना। मैंने इस रेसिपी में लगभग आठ अंडों का इस्तेमाल किया है और थोड़ी ही देर में ये अंडे अच्छे से बॉईल होने लग जाएंगे। हाई फ्लेम पर ही रखना। और जैसे ही ये अंडे एकदम बॉइलिंग होने लग जाए, फिर आपने यहाँ पर ढक्कन लगाना है और ढक्कन लगाकर आपने गैस को ऑफ कर देना है। गैस को यहाँ पर ऑफ कर देना है और अंडों को पाँच से दस मिनट के लिए आप गरम-गरम पानी में ही छोड़ देना। धीमे-धीमे करके पकते रहेंगे, अंदर तक आराम से पकेंगे तो अंडे एकदम परफेक्ट निकल कर आएंगे। जब तक पाँच से दस मिनट आपके अंडे रेस्ट कर रहे हैं ना, तब तक आप यहाँ पर ग्रेवी की तैयारी कर लेना। अब यहाँ पर मखनी ग्रेवी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है लगभग तीन सूखी लाल मिर्चें, एक प्याज आपको चाहिए होगा, काफ़ी सारे काजू, भैया बिना मक्खन के मखनी ग्रेवी थोड़ी बनेगी, थोड़े गरम मसाले हैं, तेज पत्ता, बड़ी इलायची, तीन छोटी इलायची, लौंग है, दालचीनी है। साथ में मैंने इसको आसान बनाने के लिए और क्विक बनाने के लिए इस्तेमाल किया है डाबर होममेड Tomato Puree का और Dabur homemade ginger garlic paste का। तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डाला है। पानी जैसे ही बॉईल होना शुरू हो जाए, आप यहाँ पर प्याज डाल देना, सूखी लाल मिर्चें डाल देना, जो मसाले रखे थे, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज पत्ता, दालचीनी, ये यहाँ पर डाल देना और काजू भी ज़रूर डाल देना। अच्छा, थोड़ा सा पानी कम लग रहा था तो पानी मैंने और डाल दिया है।
अगर आप Tomato Puree का इस्तेमाल नहीं करना चाहते हो और फ्रेश टमाटर का करना चाहते हो तो आप यहाँ पर लगभग चार से पाँच टमाटर यूज़ करना और उनको प्याज के साथ बॉईल करते हुए ही डालना, आपका काम हो जाएगा।
और बेसिकली आपने इन सारी चीज़ों को बॉईल करना है। जब तक प्याज ट्रांसलूसेंट नहीं हो जाते तब तक उनको पकाना है और जब तक लाल मिर्ची सॉफ्ट नहीं हो जाती तब तक उसको पकाना है, ताकि अपने सारे फ्लेवर छोड़े और प्याज का जो अग्रेसिवनेस है वो भी कम हो जाए और मसालों का फ्लेवर भी इस पानी में आ जाए। आप ये देखो, लगभग पाँच मिनट आपको लगेंगे। पाँच मिनट में आप चेक करके देख लेना कि भैया प्याज सॉफ्ट हुए हैं नहीं हुए हैं, ट्रांसलूसेंट हुए हैं नहीं हुए हैं, मिर्ची सॉफ्ट हुई है नहीं हुई है। और जैसे ही हो जाए तो बस आपकी ये बेसिक ग्रेवी का एक पार्ट तो तैयार है। तो आप इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देना, क्योंकि अगर गरम गरम पीसेंगे तो मिक्सी ख़राब हो जाएगी भाई, तो एकदम अभी किचन में सब कुछ उछल कर ही आ जाएगा। तो आप इसको अलग से छोड़ देना थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए, जब तक अंडों की मैरिनेशन तैयार कर लेते हैं।
बड़ा सिंपल है दोस्तों, जैसे ही तंदूरी ग्रेवी में बनाते हैं ना, वैसे ही आपने करना है कि सरसों का तेल लेना है लगभग तीन टेबलस्पून। जैसे ही तेल गर्म हो जाए तो इसमें आपने दो टेबलस्पून बेसन डालना है और गैस को बंद कर देना है। बेसन बहुत जल्दी भुनने लग जाता है और जैसे ही बेसन थोड़ा सा भुन जाए आप यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च डाल देना लगभग दो चम्मच तक, और ये कलर भी देगी और फ्लेवर भी देगी क्योंकि ये थोड़ी सी भुन जाएगी ना। बस बेसन का रूप बिल्कुल तैयार है। ये क्या काम करेगा मैं आपको मैरिनेशन के टाइम बताऊंगा, लेकिन अभी दस मिनट हो चुके हैं भाई, अंडे अच्छे से बॉईल हो चुके होंगे, ज़्यादा ओवर बॉईल ना हो जाए तो फटाफट से इनको निकाल लेता हूँ मैं और सीधा ही ठंडे ठंडे पानी में। जी हाँ दोस्तों, ये ठंडा पानी है, इसमें आप अंडों को रख देना दो से तीन मिनट के लिए। आप देखना एकदम से टेम्परेचर ड्रॉप होगा गरम गरम अंडों से, लगभग आप देख सकते हो थर्टी नाइन फोर्टी डिग्रीज पर आ गए हैं। तो बस अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस तरीके से अंडे कैसे टूटते हैं। ये देखो आप, आप इनको क्रैक करना है ऐसे, और ये देखो कैसे निकल कर आ रहा है इसका छिलका, कितनी आसानी से। दोस्तों ये है ना परफेक्शन एकदम, ऐसे ही अंडे का छिलका होना चाहिए। अच्छा, कई लोग बोलते हैं कि भरत भाई ऐसा होता है कि अंडे का छिलका बिल्कुल चिपक जाता है और वो निकलता नहीं है, तो उसका रीज़न ये होता है कि वो अंडा जो है वो पुराना होता है। अगर आप ज़्यादा पुराने अंडे को छिलने की कोशिश करोगे तो उसका छिलका निकलने में दिक्कत ज़रूर आएगी। आप ये देखो, मैंने एक अंडा पुराना रखा था ना, इसका छिलका निकलने में दिक्कत आ रही है। कोई दिक्कत नहीं, वो जो पानी था ना जिसमें हमने अंडों को रखा था, उसमें ही आप ऐसे रब करके हल्के हल्के से निकाल देना और अंडा एकदम क्लीन निकल कर आएगा, है ना, एकदम क्लीन। बस। अच्छा, अंडों में थोड़े अंदर तक फ्लेवर तो चाहिए ना, तो अंदर तक फ्लेवर लाने के लिए थोड़ी सी अंडों को चोट पहुंचानी पड़ेगी। तो जैसे तंदूरी चिकन में गैशेस लगाते हैं ना चाकू से, वैसे ही आप अंडों में ऐसे हल्का सा कट मार देना, अंडे भी मैरिनेशन पीने के लिए एकदम सेट हो जाएंगे। तो फाइनली अंडों को मैरिनेशन में डालने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वन फोर्थ कप दही, साथ में आप यहाँ पर बेसन का रू डाल देना। और आप खुद ही देख सकते हो कि जो ये बेसन का रू है कितना डार्क हो गया है ना, एकदम डार्कनेस में आ गया है, जला नहीं है दोस्तों। आप यहाँ पर नमक डालना, धनिया पाउडर डालना, गरम मसाला डालना बिल्कुल मत भूलना। साथ में मैंने भुना हुआ जीरा डाला है और चाट मसाला के बिना तो मज़ा ही नहीं आएगा। और लास्ट में भरत का फेवरेट इंग्रेडिएंट वो है कसूरी मेथी। और साथ साथ मैंने यहाँ पर डाला है एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डालना, स्वाद अंडों के अंदर तक तभी आएगा। बस आपने यहाँ पर इसको अच्छे से मिलाना है। यहाँ पर आप अंडों को डाल देना और अगर आप मेरी तरह अपने हाथों का इस्तेमाल करने वाले हो तो अच्छे से हाथों को धोकर यूज़ करना। आजकल वैसे भी बार बार हाथ धोने बहुत ज़रूरी है। अच्छे से आप मसाले को रब कर देना अंडों के अंदर और सच में इसके अंदर तक फ्लेवर जाएगा कि हमने अंडों के अंदर कट मारे हैं ना। पाँच मिनट ही आपने इसको छोड़ना है। कोशिश करना कि आप इसको फ्रिज में छोड़ना ताकि और ड्राई हो जाए और चिपक जाए एकदम मैरिनेशन। अच्छा, फटाफट से अब ग्रेवी पे आ जाते हैं। वो जो प्याज और मिर्ची हमने बॉईल करके रखी थी ना, वो एकदम ठंडी हो चुकी है। तो बस सीधा ही आपने उसको मिक्सी में डालना है और एकदम फाइनली ग्राइंड कर देना है, एकदम फाइन ग्राइंड। थोड़ी देर तक करना तभी एकदम फाइनली पिसेगा। और फटाफट से ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं।
तो जो बटर लिया था हमने शुरुआत में, थोड़ा सा बटर आपने डालना है। बटर को जलने से बचाने के लिए आप यहाँ पर थोड़ा सा तेल भी डाल देना और फिर आप यहाँ पर मैरिनेटेड अंडे डाल देना। पाँच मिनट के लिए छोड़े थे मैरिनेशन के लिए, ज़्यादा देर नहीं छोड़ा मैंने। बस अब आपने यहाँ पर अंडों को रोस्ट करना है। और दूसरा काम जो आपने करना है वो ये है कि जो दही है उससे सारा पानी रिड्यूस करना है। दही में पानी बिल्कुल नहीं बचा होना चाहिए। आप अच्छे से यहाँ पर थोड़ा भुन लेना और अगर ढककर भुनोगे तो थोड़ी कुकिंग फास्ट हो जाएगी, अगर खुले में भुनोगे तो ये छटक कर सीधा ही आपके मुंह पर आएगा, हाथ जलने के डर हो जाएगा और आप परेशान हो सकते हो। उससे बचने के लिए आप यहाँ पर ढक कर ही इसको पकाना। दो से तीन मिनट लगेंगे। अंडों में हल्का हल्का कलर आना भी शुरू हो जाएगा, यानी कि भुनने शुरू हो जाएंगे। और दही जो है, अब ये देखो ये तेल तो छोड़ना शुरू कर ही चुकी है, तो इसका मतलब दही में पानी काफ़ी रिड्यूस हो चुका है। तो बस ये बिल्कुल राइट स्टेज है कि आप यहाँ पर छान के, मखनी ग्रेवी है तो बिल्कुल छान कर ही डालना। यहाँ पर जो प्याज काजू मसालों का जो पेस्ट हमने बनाया था ना, वो आप छान कर डाल देना। यहाँ पर हमें इस पेस्ट को भी तब तक पकाना है जब तक इससे तेल अलग नहीं हो जाता, तब तक ही पकाना है। तो इसका मतलब थोड़ा सा टाइम लगेगा। और मैंने क्योंकि भैया मिक्सी के अंदर थोड़ा सा रह गया था, उसमें थोड़ा पानी डालकर, ज़्यादा पानी नहीं, थोड़ा पानी डालकर उसको भी निकाल लिया है। तो दोस्तों अब भुनाई शुरू, गैस हाई फ्लेम पर इसको रिड्यूस करना शुरू। और क्योंकि ये उछल उछल कर ज़रूर बाहर आएगा इस कढ़ाई से, तो इसको ढकना बिल्कुल मत भूलना और बीच बीच में इसको स्टर ज़रूर कर देना। ये देखो आपके कितने बढ़िया बबल्स आ रहे हैं, है ना। तो थोड़ी ही देर में इससे तेल भी अलग होने लग जाएगा। देखो मैंने इसको दो बारी ढककर पकाया है, दो तीन मिनट के लिए, और फिर बीच में इसको स्टर किया था। थोड़ी देर में ही तेल अलग होने लग जाएगा। तो बस ये राइट स्टेज है कि आप यहाँ पर Tomato Puree डालना। मैंने यहाँ इस्तेमाल करी है डाबर होममेड Tomato Puree की। ये हंड्रेड परसेंट लाल पके हुए टमाटरों से बनी है। एक Tomato Puree का डब्बा लगभग आधे किलो टमाटर के बराबर है, तो है ना बहुत ही बढ़िया बात। आप चाहो तो आप यहाँ पर फ्रेश टमाटर का इस्तेमाल भी कर सकते हो, वो तो मैंने आपको बता ही दिया है कि उनको कब डालना होगा। तो बस दोस्तों अब क्योंकि टमाटर आ गए हैं तो आप यहाँ पर नमक डालना ज़रूर। साथ में यहाँ पर हल्की सी मखनी ग्रेवी को मीठा करने के लिए थोड़ी सी चीनी आएगी। चीनी के बिना मखनी ग्रेवी अधूरी है बिल्कुल। ज़्यादा मीठा बिल्कुल मत करना, हल्का सा मीठापन आना चाहिए ताकि वो खट्टेपन को बैलेंस करे। और बस अब आप यहाँ पर गैस को थोड़ा सा लो कर देना या मीडियम फ्लेम पर ढक कर इसको अच्छे से ग्रेवी को रजने देना, यानी कि थोड़ी देर और पकने देना। और ये देखो थोड़ी देर में ही तेल एकदम अलग हो गया है। तो लास्ट की चीज़ें डालते हैं जो खुशबू देंगी, फ्लेवर देंगी, वो है गरम मसाला। और मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट मखनी ग्रेवी का सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट वो है कसूरी मेथी। और मखनी की बात कर रहे हैं तो क्रीम और बटर ये एंड में ज़रूर डालना, नहीं तो वो मक्खन वाली फीलिंग, वो सिल्की सिल्की वाली फीलिंग तो आएगी ही नहीं, जो कि कच्चे मक्खन से आती है। एंड that's it दोस्तों, egg makhni की यूनिक रेसिपी बिल्कुल तैयार है। आपने ऐसी ग्रेवी नहीं बनाई ना आज से पहले, आप इसको एक बार बना कर देखना, मुझे पता है आपको सच में बहुत पसंद आएगी ये।